सभी किसान मित्रों को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Infotech farming leader में। किसान मित्रों, दिनांक है आज 4 जुलाई 2022, वार है सोमवार, समय हुआ है साढ़े नौ। बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मंडी इंदौर की चोइथराम मंडी, वहीं महाराष्ट्र की सबसे बड़ी मंडी पुणे मंडी। दोनों मंडियों की जानकारी आपको इस वीडियो में इसलिए दे रहा हूं कि पुणे मंडी कल चालू थी, यानी कि पुणे मंडी संडे के दिन चालू रहती है। आपको मैं जानकारी दे दूं, इंडिया में सिर्फ एक मंडी ऐसी है पुणे मंडी जो संडे के दिन चालू होती है। अब वो क्यों चालू होती है ये तो मुझे भी नहीं पता, लेकिन चालू होती है, हंड्रेड एंड वन परसेंट चालू होती है पुणे मंडी, ठीक है। बाकी तमाम मंडियां बंद रहती है, सिर्फ पुणे मंडी संडे के दिन चालू रहती है। तो ये बहुत अच्छी जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ और हर संडे के दिन मैं पुणे मंडी का भी आपको भाव दूंगा, यानी कि मंडे के दिन, संडे के दिन नहीं, मंडे के दिन। संडे के दिन मंडी चालू रहेगी, उस दिन नहीं दूंगा, उस दिन तो साप्ताहिक समीक्षा का वीडियो बनाऊंगा आने वाले समय में। हर संडे से साप्ताहिक समीक्षा के वीडियो बनेंगे आपके लिए अब, और पुणे मंडी की भी जानकारी उसमें आपको दूंगा। फिर सोमवार के दिन आपको इंदौर की आवक की जानकारी और पुणे मंडी के भाव की जानकारी दी जाएगी सुबह पहली साढ़े आठ बजे, ठीक है। आपको इस वीडियो के माध्यम से इंदौर की चोइथराम मंडी की संपूर्ण सटीक विश्वसनीय जानकारी, ए टू जेड जानकारी, साथ ही साथ बांग्लादेश बॉर्डर कब खुल रहा है उसकी जानकारी, साथ ही साथ मेरे किसान भाइयों पुणे मंडी के भाव की जानकारी, तीनों जानकारियों की आपको उप, उप, उपलब्धता करवाई जा रही है मेरे किसान भाइयों। अगर हमारे द्वारा जानकारी आपको दी जा रही वो अच्छी लगे तो हमारे और भी जितने भी अन्नदाता हैं, किसान मित्र हैं, किसान भाई हैं, उन तक इस वीडियो को शेयर करने का काम आपका है। शेयर करा करें आप वीडियो, ताकि हमारे और भी अन्नदाताओं तक जानकारी पहुंच सके, सही सही जानकारी पहुंच सके। बहुत सारे लोग हैं जो जानकारी देते हैं लेकिन सही जानकारी के अभाव में बेचारे अटक जाते हैं। सही जानकारी अगर आपको चाहिए तो हमारे infotech farming leader चैनल को अभी तुरंत सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन दबा लीजिएगा, ताकि तो हमारे जो आ, अगले वीडियो आए उनके नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुंच सके। तो सभी किसान मित्रों को नमस्कार। शुरू कर लेते हैं, सबसे पहले वीडियो को देख लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे पुणे मंडी के भाव की। कल पुणे मंडी की अगर आपको भाव की जानकारी दूं तो ऊपर में टॉप क्वालिटी माल अट्ठारह सौ रुपये प्रति क्विंटल बिका है। महाराष्ट्र की जो भाषा है उसी भाषा के अंतराल में मुझे व्हाट्सएप के ज़रिए से जानकारी दी जा रही है, लेकिन महाराष्ट्रियन जो भाषा है वो मुझे समझ में नहीं आती है। फिर भी आपके लिए मैंने ट्रांसलेशन का किया और उसको समझा, और समझने के बाद आपको मैं भाव बता रहा हूँ। वहाँ पर गोल्टी का भाव भी आपको सात सौ रुपये प्रति क्विंटल तक मिलेगा।
पुणे मंडी में सात सौ रुपये प्रति क्विंटल का भाव गोल्टी का है मेरे किसान भाइयों। गोल्टा का जो भाव है वो एक हज़ार रुपये बारह सौ रुपये प्रति क्विंटल है। अच्छी क्वालिटी का जो बेस्ट प्याज है उसका भाव है पंद्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल और जो एक्सपोर्ट क्वालिटी का प्याज है उसका भाव है सोलह सौ रुपये से लगा के अट्ठारह सौ रुपये प्रति क्विंटल मेरे किसान भाइयों। खादू प्याज बिकता है वहाँ पर सौ रुपये प्रति क्विंटल से लगाकर पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल तक खादू प्याज बिकता है मेरे किसान भाइयों। महाराष्ट्र की पुणे मंडी में बहुत बड़ी मंडी महाराष्ट्र की पुणे मंडी, और संडे के दिन भी चालू रहती है, आपको मैं जानकारी दे दूँ। सैटरडे के दिन बंद रहती है पुणे मंडी और संडे के दिन चालू रहती है। तो जो मैंने आपको भाव बताया था, यानी कि सैटरडे के दिन मैंने आपको जो भाव बताया था पुणे मंडी का, वो बताया था फ्राइडे का भाव, सैटरडे का भाव नहीं था, फ्राइडे का भाव। और फ्राइडे के दिन मंडी चालू रहती है, सैटरडे के दिन बंद रहती है, संडे से फिर चालू हो जाती है। तो Sunday to Saturday, sorry Friday, Sunday to Friday तक चलती है, यानी कि सोमवार से लगा के और सॉरी रविवार से लगा के शुक्रवार तक मंडी चालू रहती है। शनिवार के दिन वहाँ का अवकाश रहता है पुणे मंडी का। भारत की सिर्फ एक ही मंडी ऐसी है जहाँ शनिवार को अवकाश रहता है और संडे को मंडी चालू रहती है। बहुत बड़ी बात है, बहुत अच्छी बात भी है कि संडे के दिन हम फुर्सत में नहीं बैठेंगे। अब कम से कम हमारे पास एक वीडियो रहेगा पुणे मंडी का जानकारी का, जो हम आपके लिए दे सकते हैं। वहीं मेरे किसान भाइयों, आज भी मैं आपको जानकारी सोलापुर मंडी की, पुणे मंडी की, <coughs> थोड़ा स्वास्थ्य अभी भी गड़बड़ है, ठीक हुआ हूँ लेकिन इतना नहीं। पुणे मंडी, सोलापुर मंडी, नासिक की लासलगांव मंडी, पीपलगांव मंडी और डिंडोरी मंडी। डिंडोरी नाम से मुझे कुछ शब्द में समझ में कम आता है महाराष्ट्र के, लेकिन फिर भी डिंडोरी मंडी और भी करीब करीब बीस मंडियों के नाम है, लेकिन वो महाराष्ट्रन भाषा जो है वो समझ में नहीं आ रही है, उस कारण से उन मंडियों के भाव नहीं बता पाऊँगा। भाव तो सभी के आ रहे हैं, बीस मंडियों के भाव आते हैं मेरे पास, लेकिन मैं क्या करूँ। अब शाजापुर मंडी का तो मैं लोकल हूँ तो, और यहाँ का तो मेरे को नॉलेज पूरा हो गया। मैं जैसे आता हूँ शाजापुर मंडी में, जितने भी मेरे <laughs> भाई जो हैं किसान भाई, सब मेरे को पहचान जाते हैं कि अजय भाई आ गए। लेकिन बाहर की जितनी भी मंडियाँ हैं उनका जो भी है जानकारी मुझे व्हाट्सएप के ज़रिए से, फ़ोन के ज़रिए से मंगवाना पड़ता है। मैं आपको स्पष्ट कर देता हूँ, उज्जैन मंडी जो है उसका भी मैं व्हाट्सएप के द्वारा और फ़ोन के द्वारा जानकारी लेता हूँ। महाराष्ट्र की पुणे मंडी की जानकारी फ़ोन पे आती है, व्हाट्सएप के ज़रिए से आती है। साथ ही साथ हमारी जो सोलापुर मंडी है उसकी भी जानकारी व्हाट्सएप के ज़रिए से आती है, क्योंकि मध्य प्रदेश से महाराष्ट्र काफ़ी दूर है और आपको पता है मैं नहीं जा पाऊँगा इतनी दूर, ये तो आपको भी मालूम है। हाँ, इंदौर मंडी जाता हूँ हफ्ते में एक दिन और शाजापुर मंडी हफ्ते में सात दिन, छः दिन, ये है मेरा फंडा। तो मेरे किसान भाइयों, अभी मैं हूँ शाजापुर में और गुरु कृपा फड़ पे हूँ और गुरु कृपा फड़ के जो ऑफिस में हूँ बैठा हूँ, इसीलिए थोड़ी सी आपको आवाज़ भीड़ भड़ाके की नहीं आ रही होगी। और यहीं इससे मैंने बैठे बैठे जानकारी ली है महाराष्ट्र की पुणे मंडी की, क्योंकि महाराष्ट्र की पुणे मंडी का जो व्हाट्सएप ग्रुप है आ, उसमें मेरे को जोड़ा किसने, मैं आपको ये और ये भी बता देता हूँ। महाराष्ट्र के जो आ, प्याज उत्पादन कांदा संघ के अध्यक्ष है भारत दिगोले जी, उन्होंने मुझे व्हाट्सएप के ज़रिए से वहाँ वहाँ पे जोड़ा है और वो मुझे अभी जो लाइव वीडियो वहाँ के हैं वो भी देने की कोशिश करेंगे भारत दिगोले जी, लेकिन वो लाइव वीडियो में डाल नहीं पाऊँगा। उस लाइव वीडियो के माध्यम से आपको एक्यूरेट जानकारी जरूर दे पाऊँगा, इसलिए नहीं डाल पाऊँगा मेरे किसान भाई, उसका मैं कारण बता देता हूँ आपको। क्योंकि लाइव वीडियो अगर मैं डालूँ डालूंगा मेरे इसमें यूट्यूब पे तो कॉपीराइट आ जाएगा, दूसरे मोबाइल के अगर लाइव वीडियो होंगे तो कॉपीराइट आ जाएगा, इसीलिए मैं नहीं नहीं डाल पाऊँगा मेरे किसान भाइयों। तो पुणे मंडी की जानकारी मैंने आपको प्याज की दी है, सिर्फ प्याज की ही जानकारी दूंगा, पुणे मंडी की और किसी भी जिन्स की जानकारी आपको नहीं दूंगा। अट्ठारह सौ रुपये तक भाव चल रहा है वहाँ पे। अब हम चलते हैं इंदौर की चोइथराम मंडी में आज की आवक की जानकारी, ना कि कल के भाव की जानकारी, क्योंकि कल संडे था और संडे के दिन मंडी बंद रहती है इंदौर मंडी। एक महत्वपूर्ण जानकारी है इंदौर मंडी के बारे में, वो आपको जरूर बताऊंगा। 6 जुलाई 2022 यानी कि बुधवार, आज 4 जुलाई है, कल मंडी चालू रहेगी, परसों मंडी बंद रहेगी। बंद रहने का बहुत महत्वपूर्ण कारण है, नगर पालिका के चुनाव है, उसी कारण से इंदौर मंडी बुधवार के दिन बंद रहेगी। और बुधवार के दिन शायद हो सकता है कि 6 तारीख को नगर पालिका के चुनाव हो वहाँ पे, इसीलिए बंद कर रहे हैं वो। तो मुझे जहाँ तक जानकारी दी गई है, पुरुषोत्तम दास नारायण दास के द्वारा मुझे जानकारी दी गई है फ़ोन के ज़रिए से, उन्होंने बोला है कि 6 तारीख यानी बुधवार के दिन मंडी बंद रहेगी मेरे किसान भाइयों। तो बुधवार के दिन आप कुछ भी माल लेके मंडी में ना जाएं। गुरुवार के दिन मंडी फिर से चालू होगी, अपने कार्य दिवस पर रहेगी। गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार। शनिवार को भी शायद मंडी बंद रह सकती है क्योंकि सेकंड सैटरडे रहेगा, इस कारण से, ठीक है। तो वो थोड़ा सा अंदाज़ लगा लीजिएगा आप, या फिर मैं आपको जानकारी दे दूंगा फ्राइडे के दिन, शुक्रवार के दिन आपको जानकारी दे दूंगा। अभी हम चलते हैं इंदौर की चोइथराम मंडी की आवक देखते हैं आज कितनी आवक है। सबसे पहले बात करेंगे हम प्याज की। 30 से बत्तीस हज़ार कट्टे की आवक देखने को मिली है प्याज की। बात करते हैं लहसुन की, तेरह हज़ार कट्टे की आवक देखने को मिली है। बात करते हैं आलू की, साढ़े सात हज़ार कट्टे, साढ़े सात हज़ार पैकेट के आवक की बात, सॉरी साढ़े सात हज़ार पैकेट की आवक देखने को मिली है। अब बात करते हैं आ, आ, लोकर आ, की आवक हुई है नहीं, तो लोकर की आवक एक भी कट्टे की नहीं हुई है इंदौर मंडी में। वहीं ऊटी रियावन सिल्वर जीटू की आवक भी एक भी कट्टे की नहीं हुई है इंदौर की चोइथराम मंडी में। तुलसी बेस्ट क्वालिटी की पैकेट में आई है, पुरुषोत्तम दास जी के यहाँ दो चार लाट आए हैं पैकेट के। अब देखते हैं वो क्या रेट में बिकते हैं लहसुन के। वहीं अगर बात करें महाराष्ट्र की गाड़ी की, तो महाराष्ट्र से एक गाड़ी इंदौर मंडी में आई है। नासिक की भी एक गाड़ी इंदौर मंडी में देखने को मिली है। खंडवा की एक गाड़ी इंदौर मंडी में देखने को हमें मिली है। वहीं बात करें महेश्वर मंडलेश्वर साइड का भी प्याज इंदौर मंडी में आज देखने को मिला है मेरे किसान भाइयों। तो ये तो हो गई मेरे किसान भाइयों पुणे मंडी की जानकारी और इंदौर की चोइथराम मंडी की जानकारी। इंदौर की चोइथराम मंडी में सैटरडे के दिन क्या भाव रहा था आलू प्याज लहसुन का? आलू साढ़े सत्रह सौ रुपये बिका था, लहसुन सत्ताईस सौ अट्ठाईस सौ रुपये तक टच हुई थी। अच्छी क्वालिटी की जो लहसुन है पुरुषोत्तम दास जी के यहाँ छत्तीस सौ रुपये तक बिक गई थी मेरे किसान भाइयों। और एक ही एक्यूरेट जानकारी देता हूँ आपको, बहुत सारे यूट्यूबर हैं जो आपको पच्चीस सौ रुपये से ऊपर लहसुन इंदौर मंडी में बताएंगे ही नहीं। <laughs> वो उनको जानकारी नहीं है ना कि कहाँ पे किस रेट में बिकता है लहसुन। अच्छी क्वालिटी का लहसुन पुरुषोत्तम दास जी के यहाँ जाता है, एक सौ पाँच नंबर फड़ दुकान, और उनके यहाँ पर तीन हज़ार, चार हज़ार, दो हज़ार से लगा के चार हज़ार के बीच में ही लहसुन बिकती है अच्छी क्वालिटी की। ख़राब क्वालिटी की वहाँ जाती नहीं है, बाकी इधर उधर बढ़ जाती है ख़राब क्वालिटी की लहसुन, ठीक है। वहीं हमारे सेवेंटी सिक्स के यहाँ पटेल आलू भंडार के यहाँ आलू बहुत अच्छे रेट में बिकता है, सेवेंटी सिक्स नंबर दुकान पे, इंदौर की चौतरा मंडी में। वहीं हमारे आ, कपिल जी, कपिल भैया जो हैं वो खुद भी एक यूट्यूबर हैं और उनका भी दुकान है सेवेंटी वन के नाम से। उनके फड़ पे आलू प्याज लहसुन तीनों जिन्स का अच्छा दाम मिलता है, लेकिन लोग लोग क्या है भरोसा नहीं कर पा रहे हैं। लोगों को लेके जाना चाहिए अच्छा माल उनके यहाँ, बहुत अच्छा रेट देंगे वो, मेरी गारंटी, क्योंकि वह यूट्यूबर है और किसान के हितैषी हैं। मैं गारंटी के साथ बता रहा हूँ आपको, सेवेंटी वन पे आप माल लेके जाइए, आपका बहुत अच्छा रेट दिलवाएंगे कपिल जी। कपिल देव नाम है उनका, बहुत ही शानदार व्यक्तित्व है। मेरी कई बार फ़ोन पे बात हुई उनसे, आज भी बात हुई है, बहुत अच्छी जानकारी देते हैं। और मुझे आज जो जानकारी अवेलेबल करवाई है वो पुरुषोत्तम पुरुषोत्तम दास, नारायण दास और कपिल देव दोनों के द्वारा करवाई गई है मेरे किसान भाइयों। अब हम चलते हैं इंदौर की चौतरा मंडी में प्याज क्या रेट बिका था सैटरडे के दिन, शनिवार के दिन। तो इंदौर की चौतरा मंडी में प्याज साढ़े सोलह सौ रुपये टच हुआ मेरे किसान भाइयों। बेस्ट क्वालिटी का प्याज पुरुषोत्तम दास जी के यहाँ साढ़े सोलह सौ रुपये टच हुआ। बाकी पूरे मार्केट में साढ़े पंद्रह सौ, सोलह सौ, साढ़े पंद्रह, सोलह सौ रुपये तक चलता रहा मेरे किसान भाइयों। अब हम चलते हैं मेरे किसान भाइयों, बांग्लादेश बॉर्डर खुला कि नहीं खुला, तो अभी नहीं खुला, उसका कारण कोई भी नहीं बता पाया आपको। सभी ये बताते हैं कि कब खुलेगा, ये खुलेगा, वो खुलेगा। मैं बताता हूँ सही जानकारी आपको। सैटरडे और संडे बैंक का अवकाश रहता है बांग्लादेश में, और जब तक बैंक का अवकाश रहेगा तब तक बांग्लादेश बॉर्डर नहीं खुलेगा। लेकिन बैंक आज चालू है और मुझे जहाँ तक उम्मीद है बांग्लादेश बॉर्डर आज खुलेगा, क्योंकि जब बॉर्डर खुलता है उसके पहले बैंक देखते हैं कि बैंक चालू है या नहीं। जब प्याज मंगवाते हैं तो कम से कम बैंक चालू होना चाहिए ताकि पैसे का आदान प्रदान हो सके। ये किसी ने नहीं बताया होगा आपको, पैसे का आदान प्रदान हो सके। पूरा खेल पैसे के ऊपर है। बांग्लादेश बॉर्डर खुला नहीं खुला ये तो पीछे वाली बात है, पहले बात ये करें कि बैंक चालू है या नहीं है। तो आज बैंक चालू है, सैटरडे और संडे दोनों दिन बैंक बंद रहा था बांग्लादेश का, और भारत का संडे के दिन बैंक बंद रहा था, उसी कारण से बांग्लादेश बॉर्डर नहीं खुला। आज उम्मीद है बांग्लादेश बॉर्डर खुलने की। भारत दिगोली जी से मेरी बात हुई है, हंड्रेड परसेंट उन्होंने बोला कि आज बांग्लादेश बॉर्डर खुलने की पूरी की पूरी उम्मीद है। अगर आज नहीं खुला तो हंड्रेड परसेंट आठ जुलाई तक बांग्लादेश बॉर्डर खुल जाएगा, अगर आज नहीं खुला तो।
आठ जुलाई के पहले पहले बांग्लादेश बॉर्डर खुलने की पूरी उम्मीद है, अगर आज नहीं खुला तो। तो ये है मेरे किसान भाइयों जानकारी पुणे मंडी, इंदौर मंडी और बांग्लादेश बॉर्डर के संबंधित। आपको इंदौर की चौइत्रा मंडी और शाजापुर मंडी।